हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए कुंदरू और फूल गोभी की सूखी सब्ज़ी की रेसिपी लेके आई हूँ। अक्सर हम लोग सिर्फ फूल गोभी बनाते हैं, नहीं तो सिर्फ कुंदरू, लेकिन आज दोनों को मैं मिला के बना रही हूँ डिफरेंट तरीके से। खाने में बहुत टेस्टी लगता है और बनाना भी ईजी है। तो फिर चलिए बनाते हैं। कुंदरू और गोभी की सूखी सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना होगा कुंदरू और फूल गोभी। कुंदरू की क्वांटिटी आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए कि कुंदरू को पतले पतले में लें तो ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में, और यदि बड़े बड़े साइज़ वाला लेंगे तो वो हो सकता है कभी-कभी पका हुआ भी निकलता है। तो अब इसे हमने कट कर लिया है, दो दो टुकड़े में ही कट करना है, छोटे छोटे पीसेस में नहीं कट करना है। तो आप देख सकते हैं कुछ कुंदरू है ना, इस तरह से रेड कलर का भी निकलेगा पका हुआ, तो वो भी बना सकते हैं। थोड़ा सा उसमें खट्टापन रहता है, खट्टा लगता है खाने में। अब दोनों सब्जी को सबसे पहले हम भूनेंगे। उसके लिए कढ़ाई में तीन चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और तेल को गर्म होने के लिए कुछ देर के लिए छोड़ देना है। अब ये तेल गर्म हो गया है तो अब इसमें आधा चम्मच डाल देंगे जीरा और जीरा को क्रैकल होने के लिए छोड़ देंगे। अब ये जीरा क्रैकल हो गया है तो इसमें कटी हुई सब्जियां डाल देंगे। दोनों सब्जी एक ही साथ डालना है। अब दोनों सब्जी को एक बार मिक्स कर लेते हैं इस तरह से। अब सब्जी को गलने के लिए इसमें डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अनुसार, साथ में ही डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर और दोनों को मिक्स कर देंगे। नमक हल्दी स्टार्टिंग में डाल देंगे तो सब्जी बहुत जल्दी गल जाता है और आप थोड़ी देर बाद डालेंगे तो गलने में टाइम लगता है। अब इसे कवर करके गैस का फ्लेम लो कर देंगे। लो फ्लेम में पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे। पाँच से सात मिनट में अच्छी तरह से ये गल जाएगा। पाँच से सात मिनट हो गया है, सब्जी अच्छी तरह से देख सकते हैं गल चुका है। तो अब इसे हम कवर हटा के अच्छी तरह से भूनेंगे। जैसे हम लोग सूखी सब्ज़ी बनाते हैं भुंजिया, बस वैसा ही भूनना है। सब्ज़ी को तब तक भूनेंगे जब तक सब्ज़ी के ऊपर हल्के हल्के कलर के ब्राउन स्पॉट्स नहीं आ जाते हैं। ब्राउन हो जाएंगे तो सब्ज़ी भुना आता है बहुत ही अच्छी तरह से और खाने में टेस्टी भी लगता है। तो अब ये भुन गया है तो अब इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। अब हमने सारी सब्ज़ी को निकाल लिया है तो जो बचा हुआ तेल है ना, उसी तेल में डालेंगे पिसा हुआ एक टमाटर। टमाटर से हल्का सा खट्टापन भी आता है और टेस्ट भी आता है, तो टमाटर ज़रूर से डालें सब्ज़ी में, लेकिन बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि इसमें टमाटर डला हुआ है। तो एक बार मिक्स कर लेते हैं। अब इस टमाटर में कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले डाल देंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच कसूरी मेथी। अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से भूनेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक है टमाटर का पानी सूख जाता है और मसाला भी अच्छी तरह से भुन जाएगा। अब ये मसाला पूरी अच्छी तरह से भुन गया है। भुनने के बाद आप देख सकते हैं कलर भी चेंज हो गया, हल्का हल्का तेल भी छोड़ने लगा है। तो आप इसमें लंबे लंबे काट करके हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं। तो अब भुना हुआ सब्जी को डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे।
अब ये सब्ज़ी पूरी अच्छे से मिक्स हो गया है, पूरा मसाला सब्ज़ी के ऊपर कोट हो गया है। तो कवर करके दो मिनट के लिए गैस का फ्लेम लो करके छोड़ देंगे। दो मिनट में अच्छी तरह से मसाला पक जाएगा और अंदर चला जाएगा। तो अब कवर हटा लेते हैं, दो मिनट हो गया, आप देख सकते हैं सब्ज़ी बन के पूरी अच्छी तरह से रेडी हो गया, एकदम चटपटा स्पाइसी चटकारीदार सब्ज़ी बना है।
है तो ये एकदम सिंपल सी सब्ज़ी, लेकिन खाने में बहुत ही ज़ोरदार लगता है। तो बस अब इसमें लास्ट में डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ धनिया पत्ती, डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। यदि आप एक ही तरह से कुंदरू की सब्ज़ी खा के बोर हो गए हैं तो इस तरीके से भी आसानी से बना सकते हैं, एकदम चटपटा लगता है खाने में। आप इसे पराठा के साथ भी खा सकते हैं या फिर दाल चावल के साथ, दोनों में से किसी के साथ भी। तो चलते हैं फिर अब इसे सर्व कर लेंगे। अब ये कुंदरू और गोभी की सूखी सब्ज़ी बन के रेडी हो गई है, कलर भी बहुत ही अच्छा आया है। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। यदि आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।